हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे SBI Clerk Notification 2021 को लेकर यहाँ पे बातें होगी। आप सभी को पता है कि एस बी आई पी ओ का नोटिफिकेशन आ चुका है, कैंडिडेट फॉर्म भी भर चुके हैं, अब एग्जाम होने को है, ठीक है। जितने भी आरआरबी के जो एग्जाम थे, आईबीपीएस क्लर्क के एग्जाम थे, लगभग सभी हो गए। आईबीपीएस के तो फिर से रिसीड्यूल एग्जाम हो रहा है तो उसका तो छोड़े, लेकिन लगभग बैंक के जितने भी दिसंबर तक सारे पेपर खत्म हो चुके हैं, ठीक है। अब एस बी आई पी ओ के बाद बारी है एस बी आई क्लर्क की। कब तक नोटिफिकेशन आ सकता है, कब इसके पेपर हो सकते हैं, नंबर ऑफ सीट क्या हो सकता है वैकेंसीज का, एज क्या होते हैं, ठीक है, एलिजिबिलिटी क्या होता है, पिछले साल का कट ऑफ क्या होता है, सिलेबस क्या होता है, सारे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। फटाफट वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, वीडियो चले तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो ये इस वीडियो में बस जानकारी आपको फॉर्म फिल करने को लेकर है कि आप फॉर्म को जो फिल करते वक्त आपके पास एज क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, सिलेबस क्या होना चाहिए, कट ऑफ क्या होता है, तो सारी जानकारी अगर इकट्ठा होंगे तो आप इस एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर सकते हैं और स्ट्रेटजी अभी से बनानी होगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि SBI Clerk Notification 2021 में लगभग कितनी वैकेंसीज हो सकता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं प्रीवियस ईयर की बात करते हैं, अगर लास्ट ईयर की बात करते हैं, तो वहाँ वैकेंसीज था लगभग आठ हज़ार प्लस, ठीक है, वहाँ था वैकेंसीज आठ हज़ार प्लस। लेकिन इस बार की वैकेंसीज हम कितना अनुमान कर सकते हैं, एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे लगभग बारह हज़ार की वैकेंसीज हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लगभग बारह हज़ार की वैकेंसीज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑल ओवर स्टेट की बात करें पूरी इंडिया में तो बारह हज़ार वैकेंसीज देखने को बन सकता है। अब रहा कि इसका जो नोटिफिकेशन कब तक रिलीज होने की संभावना है, तो इसका जो नोटिफिकेशन रिलीज होने की संभावना है वो जनवरी वन फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक ये इसके जो है नोटिफिकेशन आ जाने की उम्मीद है, ठीक है। नोटिफिकेशन रिलीज होने के बाद आप यहाँ पे क्या करेंगे, उसके बाद आपका जो है कि फॉर्म फिलअप होगा, ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे और उसी पंद्रह दिन का मौका मिलता है, ठीक है। अगर फर्स्ट वीक में निकलता है या सेकंड वीक में भी निकलता है तो आपके पास पंद्रह दिन का समय मिलता है, पंद्रह से अट्ठारह दिन का समय मिलता है फॉर्म फिल करने का, ठीक है। उसी बीच में आप फॉर्म फिल करेंगे और उसके बाद फॉर्म फिल करने के बाद आपको आपके पास जो समय बचता है लगभग वन मंथ का समय मिलता है, ठीक है, लगभग वन वन मंथ का या उससे भी थोड़ा हो सकता है कि पच्चीस से अट्ठाईस दिन ही समय मिले, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलता है एग्जाम को लेकर, तो आपको प्रिपरेशन अभी से करनी होगी, क्योंकि अगर अगर ये फरवरी एंड में होता है, ठीक है, फरवरी एंड में अगर इसका पेपर होता है या फिर मार्च की अगर हम बात करते हैं फर्स्ट वीक में अगर अगर इसके पेपर होता है, संभावना अगर होती है इसकी, तो मान के चले कि आपके पास ओनली थ्री मंथ्स है, ठीक है। और थ्री मंथ्स में इसकी अगर तैयारी करते हैं बेहतर तरीके से और कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, एक स्ट्रेटजी बनाकर और कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, और सिलेबस वाइज करते हैं, डेफिनेटली आपका प्री भी क्लियर होगा, मेंस भी क्लियर होगा। कई बार होते हैं कि केस में आप तीन मंथ में आप ज़्यादातर प्री पर फोकस करते हैं, प्री के लिए तैयारी करते रह जाते हैं और प्री रिजल्ट करने के बाद आप मेंस की तैयारी करते नहीं। आपको पहले यहाँ पे करना क्या होगा, प्री के साथ साथ आपको मेंस के सेट लगाते रहने हैं, मेंस के जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं, कर, करते रहना पड़ेगा और जितने भी प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है अगर कोई मॉक टेस्ट है उसको देते रहेंगे, तभी जाकर ये मुमकिन है कि इसका फाइनल सिलेक्शन तक आप जा सकते हैं। चलिए ये तो हो गया बात आपका फॉर्म को फिलअप को लेकर और कब तक आने की उम्मीद है। अब यहाँ पे एज की बात करते हैं। देखिए एज है कि 20 साल से लेकर 28 साल तक, ठीक है। मिनिमम एज 20 ईयर्स और मैक्सिमम एज 20 ईयर्स ईयर्स तक है। मीन्स कि कैंडिडेट आराम से इस फॉर्म को भर सकते हैं अगर जो कैंडिडेट अगर ग्रेजुएट पास है, ठीक है, ग्रेजुएट पास है और उनका अगर एज ट्वेंटी है, आराम से इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और मैक्सिमम अट्ठाईस तक कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी की बात कर रहे थे, ठीक है। वही बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो यहाँ पे तीन साल का छूट मिलता है, ठीक। अगर तीन साल की छूट मिलता है तो यहाँ पे आपका एज हो जाता है थर्टी वन ईयर्स, ठीक है। तीन साल का छूट मिलता है तो ओबीसी के लिए थर्टी वन ईयर्स तक मैक्सिमम एज हो जाता है और एस सी एस टी के लिए यहाँ पे थर्टी थ्री ईयर्स तक छूट मिल जाएगा, ठीक है। लगभग पाँच साल के यहाँ पे इनको छूट मिलता है। अब आते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो सी और शी या he must hold a valid degree in any discipline from recognized university. जैसे मैंने बताया कि आपके पास डिग्री होनी चाहिए, मीन्स ग्रेजुएट आप पास होने चाहिए, ठीक है। चाहे बीए हो, चाहे बीसीए हो, चाहे बीएससी हो या बीएससी बीए इक्विवेलेंट जो भी आपने कोर्स कर रखा है, अगर उसकी डिग्री आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे कंप्यूटर लिटरेसी की बात की गई थी, knowledge of computer operation is required for the SBI clerk exam, ठीक है। तो कंप्यूटर की बस बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, हाईली डिग्री की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। आपके पास बी सी मीन्स की सिंपल एक कंप्यूटर की डिग्री होनी चाहिए, सिंपल एक छोटा सी डिग्री होनी चाहिए, कोई भी डिग्री बस कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं फटाफट सिलेबस, ठीक है। सिलेबस की बात करते हैं, एग्जाम पैटर्न किस तरह का होता है। अच्छा, नेगेटिव की बात हम पहले कर देते हैं, ठीक है। निगेटिव भी होता है इसमें, तो निगेटिव जो होगा आपका कितना होगा, वन फोर्थ होगा या फिर ज़ीरो पॉइंट टू फाइव होते हैं, ठीक है। ये निगेटिव होता है, तो निगेटिव मार्किंग होते हैं, ध्यान रखिएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या होते हैं। तो एग्जाम पैटर्न में देख रहे देखते हैं यहाँ पे कि प्रीलिम्स के, खासकर प्रीलिम्स में जो इसका है क्या स्ट्रेटेजी होता है आपका, जो मीन्स की क्वेश्चन पूछने का क्या यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, मार्क्स क्या होते हैं, मिनट कितने होते हैं, सारे यहाँ पे बात करेंगे। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पैंतीस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पैंतीस क्वेश्चन होते हैं, पैंतीस मार्क्स के लिए होते हैं और इसके लिए बीस मिनट ही समय मिलता है। देखिए हर सेक्शन के लिए बीस मिनट समय मिलेगा, जैसे ही बीस मिनट एंड होता है ऑटोमेटिक वो सेक्शन आपको वहाँ से मूव होकर नेक्स्ट सेक्शन में आप चले जाएंगे, ठीक है। तो याद रखिए ट्वेंटी मिनट ही हर सेक्शन के लिए आपको समय मिलता है, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। और कुल मिलाकर यहाँ पे साठ मिनट का समय मिलता है। वहीं रीजनिंग की बात करते हैं तो पैंतीस क्वेश्चन मिलेंगे, पैंतीस मार्क्स के लिए मिलेंगे। इंग्लिश तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए, कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन होंगे, कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन होंगे, सौ मार्क्स के लिए होंगे और इसमें साठ मिनट मिलेगा। साठ मिनट में ऑल ओवर यहाँ पे मिनट की बात नहीं होती, ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट की बात होगी, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आते हैं मेंस में क्या होता है भाई। तो मेंस का जो एग्जाम पैटर्न है यहाँ पे देख लेंगे। मेंस में यहाँ पे कुल मिलाकर दो सौ मार्क्स होता है, एक सौ नब्बे क्वेश्चन होते हैं। ये एक सौ नब्बे क्वेश्चन किस तरह से बटा होता है यहाँ पे देखेंगे। क्वांटिटी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की अगर हम बात देते हैं करते हैं तो यहाँ पे पचास क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, पचास मार्क्स के लिए होते हैं और इसके लिए जो सेक्शनल टाइमिंग है वो है आपका पैंतीस मिनट। फिर वही बात करते हैं जनरल या फिनेंशियल अवेयरनेस की बात करते हैं, यहाँ पचास क्वेश्चन रहता है पचास मार्क्स के लिए, इसके लिए आपको मिलेंगे पैंतालीस मिनट, ठीक है।
वही बात करते हैं reasoning ability and computer aptitude का, तो पचास क्वेश्चन मिलेंगे, साठ मार्क्स के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पचास क्वेश्चन है साठ मार्क्स के लिए, टाइमिंग पैंतालीस मिनट है। वहीं जनरल इंग्लिश की बात करते हैं तो चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के लिए पैंतीस मिनट समय मिलेंगे। तो एक कंप्यूटर की बात करते हैं रीजनिंग एबिलिटी में, इसमें बस पचास क्वेश्चन जो होता है ना साठ मार्क्स के लिए होता है, ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर यहाँ पे एक सौ नब्बे क्वेश्चन होते हैं, दो सौ मार्क्स के लिए होते हैं। तो सबसे पहले वो तो प्री क्लियर करना होगा। प्री क्लियर करने के लिए आपके पास ये दिमाग में होना चाहिए कि हमें तो प्री क्लियर करने के लिए कम से कम सेवेंटी प्लस करके आने होंगे, और सेवेंटी प्लस करके आने के साथ साथ यहाँ पे हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी होगी, गारंटी आपकी प्री हो जाएगा। लेकिन मेरे साथ साथ आपको मीन्स कि अगर आप डेली वीकली आप अगर मॉक टेस्ट लगाते हैं तो चार आप अगर प्री का लगाते हैं तो दो जरूर मेंस का लगाएंगे, ठीक है। ये ये चीज़ आप कंटिन्यू टिल एग्जाम प्री तक करेंगे, उसके बाद जैसे प्री आप पेपर दे देते हैं आपके पास श्योरिटी हो जाएगा कि हाँ भाई प्री मेरे मेरा क्लियर हो जाएगा। तो उसके बाद आराम से आप डेली एक मॉक टेस्ट मेंस का लगाकर और एनालिसिस मैक्सिमम करेंगे, ठीक है, डेफिनेटली होगा। इसमें एक टेस्ट की बात होती है S B I local language test, ठीक है। यहाँ पे लिखा है candidate who qualify in S B I clerk mains need to clear the S B I local language test. हो सकता है आपने एम पी रीजन से आप, आप एम पी में रहते हो, आप उड़ीसा में रहते हो, आप दिल्ली में रहते हो, अगर दूसरे स्टेट में आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, वहाँ का अगर लैंग्वेज नहीं आता है तो आपको उस लैंग्वेज के लिए टेस्ट देना होगा, ठीक है। अगर उस लैंग्वेज का अगर आपने यहाँ पे एक चीज़ और भी मेंशन किया कि अगर आप जिस उस लैंग्वेज को अगर आपका जो मैट्रिक की बात यहाँ पे की गई है, टेंथ स्टैंडर्ड की बात की गई है, क्लास टेंथ में हो या फिर ट्वेल्थ में अगर आपका वो सब्जेक्ट है, अगर वो सब्जेक्ट था अगर आपके टेंथ या ट्वेल्थ में, तब उसको टेस्ट उस सब्जेक्ट का उस लैंग्वेज का टेस्ट नहीं देना होगा। हो सकता है आप मध्य प्रदेश में रहते हो, आपने उड़ीसा का उड़ीसा के लिए अप्लाई किया, ठीक है, वहाँ पे उड़िया भाषा है। अगर आपने एमपी में जब आपने ट्वेल्थ टेंथ या ट्वेल्थ कर रखा हो, उसमें अगर आपके उड़िया अगर लैंग्वेज होता है, हालांकि होता तो नहीं, अगर होता है तो आप वहाँ पे इसके लिए कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ठीक है, मान लीजिए एमपी रीजन से आपने भरा, आपके टेंथ में हिंदी था सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट हिंदी के रूप में टेंथ में था या ट्वेल्थ में था, आपको वहाँ पे कोई लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं देना होगा, ठीक है। इस चीज़ में यहाँ पे यही चीज़ मेंशन किया गया है। चलिए अब आते हैं फटाफट एक सिलेबस भी देख लेते हैं भाई, सिलेबस में क्या क्या पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले इंग्लिश का टॉपिक की बात करते हैं। इंग्लिश में क्या क्या पूछा जाता है। पहले तो रीडिंग कंप्रिहेंशन पूछा जाता है आपसे, जो कि पाँच से दस क्वेश्चन के बीच में हो सकता है। हो सकता है कि ये सात क्वेश्चन हो, हो सकता है कि चार प्लस दो का कॉम्बिनेशन बना के दो, कुछ भी दे सकता है, लेकिन मान के चले कि पाँच से दस के आसपास में रहता है। क्लोज टेस्ट वहीं आपका, तो क्लोज टेस्ट तो डेफिनेटली यहाँ पे जो होगा क्लोज टेस्ट दस नहीं पाँच ही रहते हैं, ठीक है। स्पॉटिंग एरर भी आपके यहाँ पे पाँच ही रहते हैं, ठीक। सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी आपके पाँच ही रहते हैं। पारा जंबल आपके पाँच आते हैं। फिलिंग द ब्लैंक्स यहाँ पे पाँच आते हैं। वोकेबुलरी से भी आपको दो मैक्सिमम देख सकते हैं, एक दो तीन जो भी हो, ठीक है, जो कि आरसी में इंक्लूड करके देंगे। तो इस तरह से चीज़ें होते हैं, वो मीन्स कि आते हैं क्वेश्चन, बहुत ही टफ नहीं होता है, बहुत ही ईजी भी नहीं होता है। इसका पेपर बहुत ही मॉडरेट लेवल पे होता है, इजी टू मॉडरेट, आराम से आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं। अब आते हैं न्यूमेरिकल एबिलिटी में क्या क्या पूछा जाता है, यहाँ पे इस पर भी बात कर लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं नंबर सीरीज से क्वेश्चन आते हैं, सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मिसलेनियस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दस क्वेश्चन मान के चलिए यहाँ पे इसका रहता है। डीआई से हो सकता है, डीआई से आपका दस क्वेश्चन हो, पाँच पाँच का दो सेट बना के दे दिया जाए, ठीक है, यहाँ पे ये हो सकता है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो पाँच क्वेश्चन होते हैं, सिंप्लीफिकेशन से हो सकता है दस या पाँच के फॉर्मेशन में आ जाए, और सीरीज का पाँच का ही होता है कॉम्बिनेशन में, ठीक है। अब आते हैं रीजनिंग की बात हो गई, ठीक है, रीजनिंग सॉरी यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात हो रही थी, हाँ अभी हमने बात किया इसकी जस्ट वन मिनट, यहाँ पे अच्छा इंग्लिश की बात हुई थी, यहाँ पे बात हो रहा था, यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात हो रहा था, है ना, न्यूमेरिकल एबिलिटी जिसको कहते हैं या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की। तो यहाँ चीज़ें तो समझ में आ गई। अब इसके बाद आते हैं रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाता है यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे सबसे पजल जो होता है सिटिंग अरेंजमेंट मान के चलेंगे, यहाँ पे पंद्रह से बीस के क्वेश्चन पाँच पाँच के तीन सेट हो सकते हैं, पाँच पाँच के चार सेट आ सकते हैं, पाँच पाँच के तीन सेट हो सकते हैं, या पाँच पाँच के चार सेट करके पंद्रह या बीस मार्क्स के ये आ जाते हैं। इनइक्वलिटी हो सकता है, अगर ये पाँच चार पजल दे दे तो इनइक्वलिटी नहीं पूछा जाता है, अगर तीन पजल दे दे तो इनइक्वलिटी जरूर एक आ सकता है। सिलॉक तो डेफिनेटली आना है पाँच नंबर, ठीक है, अभी तो ट्रेंड में चला रहा है कि वो आएगा, और ओनली और फ्यू वाला ये क्वेश्चन बहुत ही पूछा जा रहा है, ठीक है। उसके बाद अल्फा न्यूमेरिक से एक आध सवाल आ सकते हैं। अल्फा न्यूमेरिक जैसे कि आपको यहाँ पे कुछ ऐसा वर्ड दिखा है श्याम, उसको फिर पूछेगा कि भाई इस तरह के पाँच का एक वर्ड दे देगा जिसमें बोला जाए कि इसको अरेंज करना है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, सेकंड लेटर फर्स्ट लेटर, इस तरह से करके पूछा जाएगा। कोडिंग डिकोडिंग से पूछा जा सकता है जैसे कि राम श्याम को टा ना डी पा कुछ कहा जाता है, तो उसके बाद इस तरह से एक सीरीज रहता है, ठीक है। कुछ मिसलेनियस प्रॉब्लम से कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं जिसमें कि आपको प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन दे दिया जाए, तो इस तरह से कुछ ऐसे पजल टाइप में दे दिया जाते हैं, या फिर आपको कुछ वाले में जैसे ये है ना जो यहाँ पे आते हैं वेन डायग्राम से रिलेटेड कुछ एक, एक आध क्वेश्चन देखने को बन सकता है। अब देखिए सारी चीज़ें आपको पता चल गया, एज पता चल गया, एलिजिबिलिटी पता चल गया, इसका सिलेबस पता चल गया, एग्जाम की अगर बात करें तो मार्च फरवरी इंडिया मार्च के फर्स्ट वीक में हो सकता है। सारी चीज़ की जानकारी हो चुका है आपके पास, सारे सिलेबस है, मॉक टेस्ट कहीं से आप ले सकते हैं, प्रीवियस ईयर सेट लगा सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसका कट ऑफ कितना ज़्यादा है। अगर कट ऑफ नहीं पता होगा तो आप वहाँ तक आप अटैम्प्ट भी नहीं कर पाते, ठीक है। दिमाग में आपका वो सेट नहीं हो पाता कि हमें तो कट ऑफ कितना क्लियर करना है, तो उतना कम से कम बनाने होंगे। और घर पे भी मॉक टेस्ट में उतना आपको लाना होता है। अगर वो कंटिन्यू चीज़ें करते रहते हैं तो एग्जाम में भी डेफिनेटली वही चीज़ होता है जो आप घर पे मॉक टेस्ट में लगाते हैं। अगर मॉक टेस्ट में सत्तर से पचहत्तर आता है तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में भी सत्तर से पचहत्तर से थोड़े एक दो नंबर ज़्यादा ही बढ़ के आते, कम नहीं आते, फिर मान के चले। आप डेली मॉक लगा के देखें और पेपर देखे देखें, आपको डेफिनेटली ये चीज़ अनुभव होगा, ठीक है। अब देखते हैं, हम बात करते हैं यहाँ पे SBI clerk prelims cut off के बारे में। 2020 के बारे में क्या क्या कट ऑफ, हर स्टेट का क्या क्या कट ऑफ रहा था, इसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करेंगे। तो देखिए, हम सबसे पहले बात करते हैं उत्तराखंड का आया था sixty nine point seven five Uttarakhand का था, गुजरात का fifty six point seven five था, मध्य प्रदेश का sixty eight point seven five था, झारखंड का sixty eight point two five था, उत्तर प्रदेश का सेवेंटी वन था, पंजाब का सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव zero था, तमिलनाडु का सिक्सटी टू था, राजस्थान का sixty eight point seven five था, दिल्ली का seventy six point two five था, चंडीगढ़ का सेवेंटी सिक्स था, आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश का सिक्सटी एट था, वेस्ट बंगाल का सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव था, उड़ीसा का sixty eight point two five था, कर्नाटक का जो था fifty eight point seven five था। वहीं हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं सिक्सटी सिक्स था, केरला का sixty nine point seven five था, हरियाणा का seventy two point seven five था, तेलंगाना का सिक्सटी सिक्स, महाराष्ट्र का fifty nine point seven five था, बिहार का sixty eight point seven five था, और छत्तीसगढ़ का जो है sixty eight point seven five था। तो कुल मिलाकर आप देख सकते सकते हैं कि सत्तर से लेकर पचहत्तर जो है लगभग सभी स्टेट में था। कुछ एक आध दो स्टेट को छोड़ दे, कर्नाटका महाराष्ट्र को छोड़ दे, तो लगभग सभी स्टेट में सत्तर से पचहत्तर के आसपास में रहते। तो आपके अटेम्प्ट अगर सत्तर से पचहत्तर होते, सत्तर प्लस करके आते, डेफिनेटली आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। प्री में खासकर मेंस की बात करें तो मेंस जब आप प्री क्लियर करें, मेंस के पर भी इस तरह के एक वीडियो बनाकर लिखाऊंगा जो कि आपको हेल्पफुल होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है गाइस। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा, ताकि आपको एग्जाम से रिगार्डिंग कुछ जानकारी मिले होंगे। कुछ डाउट अगर मन में हो गए होंगे तो कमेंट कर बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको जवाब।